यदिए इमानशू बगे अनधर वीडियो और आज वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं वर्ल्ड क्वांट उन्युवर्सिटी के एक दूसरे प्रोग्राम के बारे में डेटा साइंस मॉड्यूल के बारे में अप्लाइट डेटा साइंस मॉड्यूल्स तो इस program के बारे में आपसे बात करने वालों which is a zero cost program आपको कोई भी किसी भी तरह की fees यहां पर नहीं पे करनी है university को और it's a free of cost program और इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपसे बात करी थी Master of Science Financial Engineering के बारे में जो बिल्कुल free of cost program I don't need to pay any kind of tuition fee to the university so it's a free of cost program which is a Master of Science Financial Engineering तो आपको उसका link उपर i button में मिल जाएगा description में मिल जाएगा आप वो भी जाकि वीडियो देख सकते हैं काफी अच्छा program है दो साल का program है और काफी जादा आपको knowledge देखने को मिलते हैं महाँ पर जिसमें आपको Python, R Language, SQL ऐसे tools भी सिखाये जाते हैं तो वो भी वीडियो आप देख सकते हैं तो वीडियो को शुरू करने से पहले इस चैनल को जरूर subscribe कर लिजे, bell icon को press कर लिजे ताक कि future में आने वाले ऐसे कोई भी वीडियो के notification जिन में मैं आपसे बात करने वाला हूँ free university education के बारे में और finance related free courses के बारे में ऐसी वीडियो के notification आप आपसे बिल्कुल भी ना छूटे, right? तो आज ही इस चैनल को जरूर subscribe कर लिजे, bell icon को press कर लिजे, तो चलिए, शुरू करते हैं, बात करते हैं, applied data science module के बारे में, data science के certification के program के बारे में, क्या पढ़ाया जाएगा आपको, कितने time का program है, क्या कोई fees involved है, नहीं है, कब-कब apply क कर सकते हैं, eligibility क्या है, कैसे apply कर सकते हैं, कि requirements का है, इस program की, तो इसी सब चीजों के बारे में, बात करते हैं, तो चलिए वीडियो के शुरू करते हैं, so guys, जो applied data science module है, world quant university का, जैसे की, सबसे पहली चीज, free of cost है, second चीज, it's a 16 weeks program, right, आपको 16 हफते देने पढ़ेंगे, इस program क complete करने के लिए, और ये program, दो units में divide है, unit 1, unit 2, right, तो दोनों unit, 88 weeks की है, मतलब 8 weeks की, first unit, second unit, 8 weeks की, total मिलागे 16 weeks का पूरा program है, पर ऐसा नहीं आए कि आपको certification जो मिलेगा, पूरा 16 weeks को complete करने के बाद ही मिलेगा, अगर मान लेगे आपने unit 1 complete कर ली है, right, जो 8 weeks का program है, आपने 8 weeks पूरे कर ली, आपने unit 1 complete कर ली, तब भी आपको certification उसका जरूर मिलेगा, university की तरफ से, right, अगर आप दोनों units को complete कर लेते हैं, unit 1, 8 weeks, unit 2, 8 weeks, total 16 weeks के program को, आप इस certification program को complete कर लेते हैं, तो जिसमें आपको exclusively certification देखने को मिलता है, इन दोनों units का, combined certification देखने को मिलता है, right, जो ए एक final certification आप कह सकते हैं, इस पूरे data science module का certification होगा, तो आपको मिलेगा, जब अब दोनों units को complete कर लेंगे, 16 weeks के program को, right, so अगर आप मैं आप से बात करूँ, तो university recommend करती है, 8 से 10 घंटे आपको हर हफते इस program में देने चाहिए, उस unit के, हर week के, जो भी आपके targets है, उनको complete करने के आपको हर हफते, आच से 10 घंटे जरूर देने चाहिए, और I think it's not that big deal कि आप आच से 10 घंटे भी हर हफते ना निकाल पहें, इस program के लिए, जो आपको एक दम free of course program है, और साथ ही साथ काफी जादा popular program है, और साथ ही साथ ऐसे tools सिखाय जा रहे है, machine learning आपको सिखाय जा रहे है आपको सिखाय जा रहे है, SQL आपको सिखाय जा रहे है, इस program में, right, and that is the actual requirement when you go for the job into the financial sector, so I would say go for this program and getting the 8 to 10 hours in a per week basis, it's not that big deal, हर हफते 8 से 10 घंटे निकालना इतना ज्यादा मुश्किल मुझन लगता है, तो ये रिकमेंड करती है, तो ये रिकमेंड करती है, तो ये रिकमेंड करिए, क्या तब eligible हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर बैचलर्स की कोई requirement नहीं है, Master of Science Financial Engineering प्रोग्राम है, which is a degree program, और 2-year program, उसमें आपको, हाँ, आपको बैचलर्स दिगरी चाहिए, जो आपको शो करना पड़ता है, युनिवरसिटी को, but if I come to the data science module, इसमें आपको ऐ इसी कोई भी requirement नहीं है, तो उसके उसे आप इतना वरी मत हुए है कि आपको शो करना पड़ेगा, बैचलर्स दिगरी complete है, तब ही कर सकते हैं, तो इसका मतलब अगर अगर आप अपनी बैचलर्स परस्व कर रहे हैं, तो उसके साथ-साथ भी आप इस program को कर सकते हैं, which is a plus point, क्योंकि आपके CV में add होने वाद है, अगर आप अपने बैचलर्स के साथ-साथ करेंगे, मानलिजा आप final year में हैं, it's a 16 weeks program, right, so अगर आप final year के साथ-साथ करते हैं, और जब आप final year complete करते हैं, so you can add this certificate to your CV, to show your employer that you have done something which is actually valuable in terms of the financial market, right, तो आप ये दिखा सकते हैं, अपने employer को बात करते हैं, कब-कब admission ले सकते हैं, जैसा कि आपको बताया थे मैंने master of science financial engineering के प्रग्राम में आपको 4 परी साल में option मिलता है admission लेने का, same आपको same data science module के program में, data science certification के program में भी आपको साल में चार परी मोका मिलता है admission लेने का, it's like quarterly admission होता है, तो आप साल में चार परी मैंसे जब भी आप comfortable हो किसी भी quarter में admission ले सकते हैं, तो it's not that big deal, जैसे कि Master of Science Financial Engineering के program में बहुत सारी अलग-लग requirements सी, तो अगर by chance आप कोई requirement पूरी नहीं कर पा रहे हैं, तब भी आप कुछ सीखना चाहते हैं, data science से related, तो I think आप data science module की तरफ जा सकते हैं, applied data science module की तरफ, और certification गें कर सकते हैं, वर्ल कॉइंट इन्युवर्सिटी से, और I think आपको Master of Science Financial Engineering program पे वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, अगर मैं आपको बार-बार क्या बोल रहा हूँ, विए बहुत इंट्रेस्टिन प्रोग्राम है, मेरी हिसाब से वो, और अगर जब आप उसका curriculum पढ़ेंगे, तो उसमें काफी सारी चीज़े अच्छी दी वही हैं, जो आप actual में उससे सीखेंगे, राइट, तो आप वो भी वीडियो देख सकते हैं, और जैसे कि बताया, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो यह जो डेटा साइंस मॉडिल प्रोग्राम है, उसी से रिलेटीड है, तो आप जल्दी कंप्लीट कर सकते हैं, अगर आप इंटरस्टेड हैं, डेटा इस प्रोग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिरेक्ली वहां से वेबसेट पर जा सकते हैं, कहीं भी अलग से ढूनने की इतनी है, बहुत इजी कर दिया है, आपके लिए सब कुछ, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में डाल जागे देखिए, फिपर च्णली कर देखिए, आप में थे शॉटक्ट्तश थे ले सकते हैं, इस चीज़ मुझे रिचानी का रिचिज़ में खता हैं, इस प्रदेखिए, प्ले रिचि़ वे नहीं देखिए, और भी रिचिज़ में कर दो तो आपके अपका कुछ रगा हैं, इस फ्री बच् तो इसको अवाइडिक करेगा तो हम एक होगा रिफ यू इंट फिल्ड और अगर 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 काम कर रहे हैं फानिशल रिपोर्टिंग को जरूर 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 करिए यही प्रोग्राम के लिए आपको हजार और पर पे करने पड़ते हैं अगर आप युएस की किसी उनिवर्सिटी पे जाते हैं ऑनलाइन भी अगर इस प्रोग्राम को करते हैं तो आपको अराम से 5-10,000 डॉलर या उसस पीस वेबसेट का आपको डिस्क्रिप्शन मिल रहेगा तो फेक्यू में भी जाबके आपके बहुत सारे क्वेशन का अंसर आपको अराम से मिलने वाला है राइट मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लेकर आने वाला हूं राइट जिसमें बहुत सारी युनिवर्सी इसके फ् हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमें करके मुझसे पूछ सकते हैं या डारेकली मेरे इंस्क्रिक्रांब हैं मुझसे कर सकते हैं उसका लिंक भी आपको बिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इंस्टे निच्ग्राम का जने वाचिंवाचिन आपको वीडियो पसंद झाल झाल